तो गाइज़ देखिए, जैसा कि आप सभी ने जो भी रीचेकिंग का एप्लीकेशन फॉर्म था वो फिल कर दिया होगा। होप सो आपने ठीक तरीके से सारी की सारी इन्फॉर्मेशन अपने एप्लीकेशन फॉर्म में फिल की होंगी ओ एम आर शीट की रीचेकिंग के लिए। ठीक है, तो मैं आप लोगों को इन्फॉर्म करना चाहती हूँ कि जिन्होंने नहीं किया है गाइज़ प्लीज़ कर लीजिए, बिकॉज़ आप लोगों को दोबारा से कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं दी जाएगी। एंड आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स बहुत ही पैनिक हैं, बिकॉज़ जो भी bci ने किया कट ऑफ को लेकर वो अच्छा नहीं किया है। ठीक है, उन्होंने जो कट ऑफ की है वो बिना ही किसी इन्फॉर्मेशन के, बिना कोई नोटिफिकेशन अपडेट प्रोवाइड किए ही उन्होंने अपनी मर्जी से कट ऑफ जो है वो चेंज कर दी है। 40 थी पहले, अब 45 कर दी है उन्होंने। इसीलिए जो है बहुत सारे कैंडिडेट्स का रिजल्ट जो है स्टेटस फेल शो हो रहा है, जो कि होना नहीं था। ठीक है, तो जैसे कि आप सब बोल रहे थे कि रिवाइज्ड आंसर की के अकॉर्डिंग हमने चेक किया था, तो हमारे जो है 40 बन रही हैं, 39 बन रही हैं, जितने भी आपने मुझे बताए थे कमेंट सेक्शन में मैंने रीड किए थे। तो देखिए आप लोगों का उसमें कोई भी फॉल्ट नहीं है। यहाँ पर bci ने विदाउट नोटिफिकेशन ये जो है मॉडिफिकेशन इसमें पासिंग मार्क्स में की है, तो ये बिल्कुल ही गलत है। इसमें कोई भी ऐसा वो नहीं है कि आपके साथ गलत नहीं हुआ, हुआ है नोटिफिकेशन के साथ उन्होंने बोलना था। बट गाइज़ अब क्या ही कर सकते हैं, जब कोई हायर अथॉरिटी कर देती है तो उसमें हम तो कुछ भी नहीं बोल सकते हैं, ना ही हमारे हाथ में कुछ है। तो आप लोगों को जो है रीचेकिंग का ये ऑप्शन है, आप लोग रीचेकिंग करा लीजिए अपनी। टू हंड्रेड रुपी आप लोगों को उसके लिए पे करने होंगे। और लास्ट डेट भी मैंने आप लोगों को बताई थी, फाइव से स्टार्ट हुआ था और आप लोगों की लास्ट डेट जो है फिफ्टीन को ये एंड हो जाएगा। तो गाइज़ आज इलेवन हो गई है, तो प्लीज़ अपना जल्द से जल्द इसको फिफ्टीन से पहले पहले कर लीजिए, बिकॉज़ उसके बाद आप लोगों को कोई भी अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी। और जैसा कि bci चेंजेस करता हुआ आ रहा है AIBE exam में, तो आप लोगों को थोड़ा सा अभी आने वाले जो न्यू कैंडिडेट्स हैं, जो न्यू लॉयर्स आगे एग्ज़ाम देंगे, तो प्लीज़ आप भी अगर कोई न्यू कैंडिडेट्स इस वीडियो को देख रहा है तो प्लीज़ आगे से अपना थोड़ा सा ध्यान रखिए और इस तरीके से प्रिपरेशन कीजिए ताकि आप थोड़े से अच्छे से मार्क्स स्कोर कर पाओ। ताकि वो जो है जैसे बिना नोटिफिकेशन के उन्होंने अभी 45 कर दिया, तो आप लोग जो है प्रिपरेशन करते हो सिर्फ 40 तक के मार्क्स लाने की। तो गाइज़ ऐसा मत करो, अकॉर्डिंग टू मी आप लोग 60 65 तक की थोड़ा सा प्रैक्टिस किया करो मार्क्स लाने के, जिससे कि आप लोगों को ही बेनिफिट होगा। उनका कुछ नहीं पता होता कि किस टाइम किस चीज़ में वो चेंजेस ले आए। ठीक है, जैसे पहले ऑनलाइन कंडक्ट कराने की बात कर रहे थे, तो गाइज़ कुछ भी नहीं पता होता है, तो प्लीज़ अपना प्रिपरेशन इसी तरीके से क्या करो कि आप लोगों को फुल लाने हैं।
ठीक है। तो गाइज़ अपना जो भी रीचेकिंग का फॉर्म जिसको भी भरना है अपना करवा लीजिए, उसके बाद आप लोगों को कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। और स्टिल अगर आप लोगों को रिजल्ट से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, या फिर हमारा एक चैनल है लॉ tips के नाम से telegram पर, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आप लोगों को फाइल्स में बहुत सारे पीडीएफ मिलेंगे, सब्जेक्ट्स की बुक मिलेंगी, लॉ सब्जेक्ट्स की नोट्स मिलेंगे, तो वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल, ठीक है। तो गाइज होप सो आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.